अस्सलाम वालेकुम। आज हम autopsy Instruments के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। ये वो Instruments है जो ड्यूरिंग autopsy यूज़ होते हैं। ospe में दो से तीन, मोस्टली दो स्टेशन और ये इसके Instruments पड़े होते हैं, इनके यूजेस और नेम्स हमने लिखने होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास है बोन कटर, ठीक है। बोन कटर को रिब कटर भी कहते हैं। ये मोस्टली रिब की बोन को काटने में मदद देता है। स्मॉल से जितनी भी बोन होती है हमारी बॉडी में वो इससे काटी जाती हैं, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद हमारे पास है ब्रेन नाइफ। ये इसे ब्रेन को डिफरेंट स्लाइसेस या डिफरेंट साइजेस में काटने में मदद देता है ताकि ब्रेन की मोर डिटेल में हम स्टडी कर सकें। ये आप इसको देख सकते हैं अच्छे से। इसके बाद हमारे पास है रिट्रैक्टर। रिट्रैक्टर यूज़ होता है चेस्ट वाल या अब्डोमन वाल को ओपन करने के लिए, एक लॉक भी हो जाता है। उसके बाद है हमारे पास tooth forceps. It is used for holding different structures. Then we have scalpel. ये डिस्पोजेबल भी होता है, स्किन कटिंग में यूज़ होता है हमारे पास। उसके बाद मेजरिंग टेप। मेजरिंग टेप में हम डिफरेंट वॉन्ड्स या बोन्स की लेंथ को मेजर करने के लिए यूज़ होता है, मोस्ट कॉमनली ये यूज़ होता है घरों में भी। उसके बाद सीजर्स हैं। Scissor different type, sharp, blunt and दोनों टाइप की सीजर होती हैं। ये स्किन या विजरल्स को काटने में मदद देता है। फिर उसके बाद चीज़ल, जिसे उर्दू में छैनी भी कहते हैं, इसको गौर से देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है। इसको बोन को डिवाइड करने के लिए यूज़ होता है हमारे पास, one of the most important instruments. उसके बाद पोस्टमार्टम नीडल्स। ये नीडल्स हैं, डिफरेंट साइज़ की अवेलेबल होती हैं। ये वॉन्ड्स वगैरह या इंसाइज वोन उनको या स्किन को स्यूचर करने के लिए यूज़ होता है हमारे पास। उसके बाद इंटेरोटोम। इंटेरोटोम में इसमें ये सीजर में ये फ़र्क है, इसका जो एक एक इसका पार्ट है ना वो दूसरे पार्ट से ज़्यादा लेंथी होता है और ऊपर इसके हुक मिली होती है हमें, ठीक है। ये मतलब विसरा या इंटेस्टाइन्स को काटने में हमारे पास मदद देता है। ये हुक इसलिए होता है कि ताकि जब ये हम इसे काटें तो इससे कोई परफोरेशन ना हो टिश्यू में। फिर उसके बाद हमारे पास है hammer. It is use for breaking skull bone और कोई भी हार्ड जो चीज़ दूसरे सेपरेट हो उसके लिए यूज़ करते हैं हम इसे। Magnifying glass, this is used for magnifying trace evidence like semen और blood etcetera. Then we have bone saw. This is the most important after chisel. इसे हम बोन को काटने में यूज़ करते हैं। ये भी हमारे पास डिस्पोजेबल और ब्लेड, फिक्स ब्लेड में होता है, ठीक है। अक्सर तो ये ब्लेड नहीं होती थी, ये चीज़ ही पड़ी होती है कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन आपने इसे अच्छे से देख लेना है और ये लॉन्ग साइज या डिफरेंट बोन्स जो है ना उसे काटने में मदद देता है। ओके, अल्लाह हाफिज़।